Hello friends तो welcome to our channel. I hope you all are well. तो आज हम लोग AACR Anglo American cataloguing rules को पढ़ने जा रहे हैं। इस टॉपिक को हम लोग डिटेल वाइज डिस्कशन करेंगे और इससे रिलेटेड जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उसको देखेंगे। तो इसके जो है प्रॉपर नोट्स बना लीजिएगा। तो उससे पहले जो है चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करना मत भूलें और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, इससे आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। AACR AACR जो है इसका फुल फॉर्म होता है ANGLO AMERICAN CATALOGUING रूल, जो कि 1967 में है। AACR सिंपली एक कैटलॉगिंग रूल है और AACR को ALA, CLA और LC के द्वारा बनाया गया था, जिसमें से ALA का फुल फॉर्म होता है American library association, CLA का फुल फॉर्म होता है कैनेडियन लाइब्रेरी एसोसिएशन, LC का फुल फॉर्म होता है लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस। इसको जो है AACR को सबसे पहले सिम्योर लुबिस्की ने अनाउंस किया था। सिम्योर लुबिस्की ने ही कैटलॉगिंग रूल्स का आइडिया दिया था। इन्होंने अपनी एक बुक लिखी थी 1960 में। उस बुक का टाइटल था Lubetzky's code of cataloguing rules, author and title entry and unfinished draft. और इसी बुक से आइडिया लेके AACR को बनाया गया है। कब? तो 1967 में। तो सिम्योर लुबिस्की की बुक थी 1960 में और उस बुक से आइडिया लेके AACR को बनाया गया कब? तो 1967 में। उसके बाद एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस होता है कैटलॉगिंग से रिलेटेड 1961 में, जिस international conference on cataloguing principles, जो कि पेरिस में हेल्ड होता है। इसको हम लोग पेरिस प्रिंसिपल भी कहते हैं। AACR टू, AACR जो है स्टार्टिंग में दो वर्जन में पब्लिश होता था, एक तो British and second North American text. 1974 में जो 1967 में जो हमारा सबसे पहले AACR आया है, उसके बाद जो है 1974 में AACR को रिवाइज्ड, रिवाइज्ड किया जाता है, उसका रिवाइज्ड एडिशन आता है। इसमें ISBD को अडॉप्ट किया जाता है, जिसमें से ISBD का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड बिब्लियोग्राफिक डिस्क्रिप्शन। 1974 में जब AACR का रिवीजन होता है, जब तब चैप्टर 12 और चैप्टर 14 को ऐड किया जाता है, जिसमें चैप्टर 12 होता है ऑडियो विजुअल मीडिया और चैप्टर 14 होता है साउंड रिकॉर्डिंग्स। 1978 में AACR टू का सेकेंड एडिशन आता है, जिसको एडिट किया है माइकल गॉर्मन और पॉल डब्ल्यू विंकलर ने। 1988 में AACR टू का दोबारा से रिवाइज्ड एडिशन आता है, जिसको books and loose sheet format में पब्लिश किया जाता है। 1998 में AACR टू का रिवाइज्ड एडिशन होता है, जिसको पब्लिश किया जाता है books and CD ROM format में। और 2002 में AACR टू आर का थर्ड रिवीजन एडिशन आता है। 2002 में जो AACR टू आर आता है, इसको दो पा-, पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। पार्ट वन में चैप्टर वन टू थर्टीन रहता है, जिसमें स्टैंडर्ड डिस्क्रिप्शन के मटेरियल्स की जितने भी डिस्क्रिप्शन है, स्टैंडर्ड डिस्क्रिप्शन, उसके सारे रूल्स को कवर किया जाता है। पार्ट टू में चैप्टर ट्वेंटी वन से ट्वेंटी सिक्स तक रहता है, जिसमें एस्टेब्लिशमेंट ऑफ हेडिंग और access point in the catalogue, uniform title and references, जो भी कैटलॉग का जो भी हेडिंग्स है, यूनिफॉर्म टाइटल, रेफरेंसेस कहाँ से लिया गया है, वो सारा कुछ चैप्टर 21 से 26 में देखा जाता है।
ये बता दिया। हाँ 1992 एट में जो ए सी आर टू का रिवाइज्ड एडिशन आता है, उसको books and C D ROM format में जब हम लोग पब्लिश करते हैं तो उसमें चैप्टर नाइन को इंक्लूड किया जाता है इलेक्ट्रॉनिक रिसोर्सेज। अब जो है हम लोग देखेंगे कि ए सी आर टू में जो इसका जो स्ट्रक्चर है वो कैसा होता है, तो उसमें चैप्टर वन टू थर्टीन में क्या है, चैप्टर ट्वेंटी वन से ट्वेंटी सिक्स में क्या है। तो पार्ट वन में डिस्क्रिप्शन आता है, जिसमें चैप्टर वन में general rules of description, chapter two book pamphlet and monograph, chapter third में कार्टोग्राफिक मटेरियल, चैप्टर फोर्थ में मैन्यूस्क्रिप्ट, चैप्टर फिफ्थ में म्यूजिक, चैप्टर सिक्स में साउंड रिकॉर्डिंग, चैप्टर सेवन में motion picture and recording, chapter eight में ग्राफिक मटेरियल, चैप्टर नाइन में कंप्यूटर फाइल्स, चैप्टर टेन में dimensional artificial and realia, chapter eleven में माइक्रोफॉर्म, चैप्टर ट्वेल्व में सीरियल्स, चैप्टर थर्टीन में एनालिसिस। अब जो पार्ट टू है उसमें हमारा आता है चैप्टर ट्वेंटी वन से ट्वेंटी सिक्स, जिसमें चैप्टर ट्वेंटी वन है choice of access print and added entries, chapter twenty two है headings for person, chapter twenty three है जियोग्राफिक नेम्स, चैप्टर ट्वेंटी फोर है headings for corporate body, chapter twenty five है यूनिफॉर्म टाइटल, चैप्टर ट्वेंटी सिक्स है रेफरेंसेस। अब हम लोग यहाँ से लेके यहाँ तक एक बार रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले हमने देखा कि ए सी आर का फुल फॉर्म होता है ANGLO AMERICAN CATALOGUING RULE, जो कि 1967 में आता है। A C R, A L A, C L A और एल सी के मर्जर से बनता है। सिमोर लुबेस्की ने सबसे पहले अपनी बुक 1960 में लिखी, जिसका नाम था Lubetzky's code of cataloguing rules, author and title entry and unfinished draft. इससे आइडिया लेके ए सी आर को बनाया जाता है। ए सी आर कुछ नहीं है, नॉर्मली कैटलॉगिंग का रूल्स है। 1961 में एक कॉन्फ्रेंस हेल्ड होता है जिसको हम लोग पेरिस प्रिंसिपल बोलते हैं। और ए सी आर जब सबसे पहले आता है तो उसको दो वर्जन में हम लोग पब्लिश करते हैं, ब्रिटिश और नॉर्थ अमेरिकन टेक्स्ट। 1974 में ए सी आर को पहली बार रिवाइज किया जाता है, जिसमें आई एस बी डी को अडॉप्ट किया जाता है और उसमें चैप्टर 12 और चैप्टर 14 को ऐड किया जाता है। 1978 में ए सी आर टू का सेकेंड एडिशन आता है, जिसको एडिट करते हैं माइकल गॉर्मैन और पाउल डब्ल्यू ब्रिंकल। 1988 में ए सी आर टू का रिवाइज्ड एडिशन आता है, जिसको बुक्स और लूज सील फॉर्मेट में पब्लिश किया जाता है। 1998 में ए सी आर टू का जो रिवाइज्ड एडिशन है इसको book and C D ROM format में पब्लिश किया जाता है। 2002 में A C R two R आता है, जिसका ये थर्ड रिवाइज्ड एडिशन है, जिसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, जिसमें चैप्टर वन से थर्टीन, चैप्टर वन में डिस्क्रिप्शन रहता है, चैप्टर ट्वेंटी वन से ट्वेंटी सिक्स में हेडिंग से रिलेटेड सारा कुछ रहता है। फिर 1998 में ही ए सी आर टू का जो रिवाइज्ड एडिशन आता है उसमें चैप्टर नाइन इलेक्ट्रॉनिक रिसोर्सेज को ऐड किया जाता है। ये है पूरा चैप्टर पार्ट वन में क्या क्या आता है चैप्टर्स, और पार्ट टू में क्या क्या आता है, जिसमें देखिए पार्ट वन में थर्टीन है और उसके बाद यहाँ से ट्वेंटी वन से फोर्टीन से लेके ट्वेंटी तक चैप्टर को ओमिट कर दिया जा चुका है, तो ये आपको याद रखना है। इसमें से इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है कि ज्योग्राफिक नेम्स कौन ए सी आर के कौन से चैप्टर में आता है, तो चैप्टर twenty three. Uniform title A C R के कौन से चैप्टर में आता है, तो चैप्टर नंबर ट्वेंटी फाइव। तो इस तरीके से आपको चैप्टर वन से लेके ट्वेंटी सिक्स तक आपको याद रखना पड़ेगा।
अब लिस्ट ऑफ डिस्क्रिप्शन, तो AACR में तीन टाइप के डिस्क्रिप्शंस होते हैं, फर्स्ट लेवल, सेकंड लेवल और थर्ड लेवल। फर्स्ट लेवल में क्या होता है, मिनिमम इन्फॉर्मेशन दी जाती है जो कि स्मॉल लाइब्रेरीज के लिए होता है। सेकंड लेवल में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दिया जाता है जो लार्ज लाइब्रेरी और इसको स्टैंडर्ड डिस्क्रिप्शन कहते हैं। थर्ड लेवल में हर एक पॉसिबल डिस्क्रिप्शन दिया जाता है जो कि लार्ज और स्पेशल लाइब्रेरीज में यूज़ होता है। तो पूछा इस तरीके से क्वेश्चन जाता है कि AACR में जो फर्स्ट लेवल डिस्क्रिप्शन है वो कौन सी लाइब्रेरीज के लिए यूज़ होता है, तो स्मॉल लाइब्रेरी। सेकेंड लेवल की इंफॉर्मेशन कौन सी लाइब्रेरी के लिए यूज़ होती है, तो लार्ज लाइब्रेरी, और उसी को हम लोग स्टैंडर्ड डिस्क्रिप्शन भी कहते हैं। अब टाइप्स ऑफ एंट्रीज, AACR में किस टाइप की एंट्री होती है? मेन एंट्री जो होती है वो ऑथर और टाइटल एंट्री से होती है और एडेड एंट्री को ही हम लोग सेकेंडरी एंट्री कहते हैं। एडेड एंट्री जो हमारा joint author, title, series, collaborator, subject से बनता है। एक कैटलॉग कोड में क्या क्या एलिमेंट्स होते हैं, तो एक कैटलॉग जो कार्ड होता है उसमें कॉल नंबर होता है, हेडिंग ऑफ द एंट्री होती है, एक्सेशन नंबर होता है, उसका डिस्क्रिप्शन एलिमेंट होता है और उससे रिलेटेड हम लोग पंक्चुएशन मार्क को यूज़ करते हैं और फिर ट्रेसिंग सेक्शन होता है। अब जो डिस्क्रिप्शन एलिमेंट है उसमें पंक्चुएशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे की ये तीन स्लाइड काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसको कॉपी में अच्छे से नोट डाउन करके याद कर लीजिएगा क्योंकि यूजीसी में इससे मैच द फ्लॉविंग में या तो डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है। अभी जब हम लोग इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस को देखेंगे तब आपको पता चलेगा कि इस टॉपिक से किस तरीके क्वेश्चन बनता है। तो देखिए पंक्चुएशन में जो टाइटल प्रॉपर है इसको अल्टरनेट टाइटल भी बोलते हैं, इसमें और का यूज़ होता है। जनरल मैटर डेजिग्नेशन जीएमडी में स्क्वायर ब्रैकेट पैरेलल टाइटल को इक्वल साइन से, अदर टाइटल इंफॉर्मेशन को कोलोन, स्टेटमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी को ये स्लैश से, डायगोनल स्लैश, एडिशन एरिया को पहले फुल स्टॉप देते हैं, फिर स्पेस, फिर डैश एंड फिर स्पेस। पब्लिकेशन में प्लेस ऑफ पब्लिकेशन को dot space, name of publisher को कोलोन, डेट ऑफ पब्लिकेशन को कॉमा। फिजिकल डिस्क्रिप्शन एरिया को कोलेशन एरिया बोलते हैं। ये भी क्वेश्चन आता है कि फिजिकल डिस्क्रिप्शन एरिया को क्या बोला जाता है, तो कोलेशन एरिया। और कोलेशन एरिया के अंदर क्या क्या आता है, तो वॉल्यूम, पेजेस, इलस्ट्रेशन और साइज, ये चार चीज़ आता है। तो ये भी पता होना चाहिए कि फिजिकल डिस्क्रिप्शन एरिया के अंदर क्या क्या आता है, तो वॉल्यूम, पेजेस, इलस्ट्रेशन और साइज। इससे एक रिलेटेड क्वेश्चन आया है UGC NET में, तो हम लोग आगे देखेंगे कि इस क्वेश्चन फिजिकल डिस्क्रिप्शन एरिया से किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है। सीरीज में आता है आपका फुल स्टॉप, स्पेस और डैश। नोट एरिया में dot space, standard number, ISSN और आईएसबीएन को या तो हम कंटिन्यू लिखते हैं, जिस तरीके अगर हम लोग कैटलॉग कार्ड में नोट सेक्शन में लिख रहे हैं तो उसको कंटिन्यू लिखते रहेंगे, अगर कंटिन्यू नहीं लिख रहे हैं तो उसको डॉट स्पेस से पंक्चुएशन मार्क दे के लिखेंगे। उसके बाद यहाँ से हमारा क्वेश्चन आता है, ये हमारा पूरा थ्योरी कंप्लीट हो गया है। एक बार इसको फिर से रिवाइज कर लेते हैं। AACR का हमने फुल फॉर्म पढ़ा, फिर उसके बाद किसने बताया, उसके बाद ये कॉन्फ्रेंस। सबसे पहले स्टार्टिंग में AACR टू का दो वर्जन था, 1974 में रिवाइज्ड होता है जिसमें ISBD को अडॉप्ट किया जाता है, चैप्टर 12 चैप्टर 14 तभी आता है।
1978 में ए सी आर टी का टू का सेकेंड एडिशन आता है। 1988 में ए सी आर टू को रिवाइज किया जाता है बुक्स एंड लूज फॉर्मेट में। 1998 में ए सी आर टू को रिवाइज किया जाता है book and C D ROM format में। 2002 में A C R two R आता है थर्ड एडिशन, जिसमें ए सी आर टू को दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, पार्ट वन और पार्ट टू। उसके बाद पार्ट वन में ये सारा है और चैप्टर्स। उसके बाद लेवल ऑफ डिस्क्रिप्शन हमने देखा, मेन एंट्री किस टाइप के होते हैं, एडेड एंट्री किस टाइप के होते हैं, कैटलॉग कोड, उसके बाद डिस्क्रिप्टिव एलिमेंट का ये सारा पंक्चुएशन मार्क। अब हम लोग यहाँ से क्वेश्चंस को देखेंगे। पहला क्वेश्चन है who was great man of cataloguing. तो great man of cataloguing Seymour Lubetzky को जाना जाता है। In which year Paris statement और पेरिस प्रिंसिपल केम आउट। तो पेरिस प्रिंसिपल और पेरिस स्टेटमेंट कब आया था? तो 1961 में। क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, chapter ninth of A C R two has change its name in A C R two R two thousand two, identify the change name. Computer files, electronic resources, machine readable data files या कंप्यूटर रिसोर्स। चैप्टर नाइन में जो A C R two two thousand two में आया उसका नया नाम क्या रखा गया? तो इसका जो नया नाम है वो है इलेक्ट्रॉनिक रिसोर्सेज। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to A C R two the book illustration in physical description is preceded by comma, semicolon, full stop और कोलन। तो जो फिजिकल डिस्क्रिप्शन है उसको किससे बताया जाता है? तो कोलन। नेक्स्ट है, chapter 12 of AACR two has change its name in AACR two two thousand two, identify the change name. Integrated resources, continuing resources, periodical या ऑनलाइन रिसोर्सेज। तो चैप्टर 12 का नाम चेंज करके A C R two R में जो है कंटिन्यूइंग रिसोर्सेज रख दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in the preparation of A C R one which of the following not associated with. A C R जब आया था तब हमारा A L A, C L A और एल ए एल सी के मर्जर से बना था, तो ऑस्ट्रेलियन लाइब्रेरी एसोसिएशन क्या होगा? इसका आंसर नहीं होगा। How many levels of description A C R two prescribes? One, two, three, four. तो ए सी आर टू में जो लेवल ऑफ डिस्क्रिप्शन है वो कितने लेवल ऑफ डिस्क्रिप्शन है? तो थ्री, हमने तीनों के बारे में पढ़ा। पहला स्मॉल लाइब्रेरी के लिए, सेकेंड लेवल लार्ज लाइब्रेरी के लिए और थर्ड लेवल जो है स्पेशल लाइब्रेरी के लिए यूज होता है। सेकेंड लेवल ऑफ डिस्क्रिप्शन को हम लोग स्टैंडर्ड डिस्क्रिप्शन भी बोलते हैं। नेक्स्ट है कि according to A C R two in the tracing section of the main entry first we record title, author, series और सब्जेक्ट। ट्रेसिंग सेक्शन में हम लोग सबसे पहले क्या रिकॉर्ड करते हैं? तो सब्जेक्ट को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in main entry of A C R two pages and size are recorded in note area, responsibility area, physical description area, none of the above. तो देखिए ये पेजेस और साइज से रिलेटेड है, तो पेजेस, साइज, इलस्ट्रेशन ये सब जो है और वॉल्यूम ये सब किस में आता है? तो फिजिकल डिस्क्रिप्शन एरिया में आता है, जिसको हम लोग कोलेशन एरिया भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, I S B N is the given in the main entry of which of the following codes, A C R, A C R two, C C या ए एल ए। तो I S B D, I S B N number जो हमारा सबसे पहले A S, A C R two में आया।
फिर नेक्स्ट आया है parallel title are joined in AACR with colon, semicolon, hyphen या इक्वल साइन, इक्वल साइन। तो पैरेलल टाइटल जो है हमारा इक्वल साइन से बताया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है if all the works by a person appear under word pseudonym coding according to AACR two the entry should be made under title, real name, pseudonym या बोथ रियल एंड सीडोनिम। बहुत सारे ऐसे ऑथर होते हैं जो अपने बुक पब्लिश में अपना नाम नहीं बताना चाहते। अगर उनका जो वर्क है वो सीडोनिम ऑथर से बनाया गया है तो जो कैटलॉग कोड होगा, कैटलॉग कार्ड जो बनेगा, उसमें भी जो उनका टाइटल रखा जाएगा वो भी सीडोनिम से ही रखा जाएगा, उनका नाम नहीं पब्लिश किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है how to record the size of the document in the main entry of AACR two in case the height 20.2 and width is 27 centimetre. अगर हाइट 20.2 है और विथ है 27 सेंटीमीटर तो हम लोग उस डॉक्यूमेंट का रिकॉर्डिंग रिकॉर्ड कैसे रखेंगे, क्या रखेंगे साइज। तो अगर एक भी डेसिमल में आ जाता है तो हम लोग उसके बाद का प्रॉपर डिजिट रखते हैं, तो इसका जो आंसर होगा 21 इंटू ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the preliminary pages are recorded in the main entry of AACR two words Arabic numerals, Roman small numerals या रोमन कैपिटल न्यूमरल्स। तो प्रीलिमिनरी पेजेस जो मेन एंट्री में होता है वो हमारा रोमन स्मॉल न्यूमरल्स में आता है। Next in AACR two N I Melek Pashayev will be rendered as. देखिए किसी भी ऑथर का नाम जो है AACR टू में लिखने के लिए एक तरीका है, उसमें हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले जो उसका पी, जो पीछे का सरनेम है वो हम लोग क्या करते हैं आगे रखते हैं और आगे का जो फर्स्ट नेम होता है उसको हम पीछे रखते हैं। तो जैसे ये वाले साइंटिस्ट हैं हमारे, तो इनका जो सरनेम है मिलेक पासवे ये आगे आएगा और पीछे जो होगा एनएल वो क्या होगा, आगे जो है वो पीछे आएगा। नेक्स्ट है AACR two includes rules for bibliographic description and choice of subject heading, choice of main entry and subject heading, choice of analytical entry and subject heading, bibliographic description and choice of main and added entries. तो इसका आंसर जो होगा bibliographic description and choice of main and added entries होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है as per AACR two in case of translated works the translator gets main entry, added entry, cross reference entry and analytical entry. तो इसका आंसर होगा एडेड एंट्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है according to AACR two the source from which the title proper is taken is known as chief source of information, preferred source of information, prescribed source of information या रेफर्ड सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन। तो जो टाइटल्स प्रॉपर के लिए जो भी टाइटल के लिए हम AACR टू में जहाँ से भी इंफॉर्मेशन लेते हैं हम उसको क्या बोलते हैं, chief source of information. Next question है, ये क्वेश्चन हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है in according to AACR two who will be considered for the access point of the main entry for the document entitled Adventures of Tom Sawyer by Mark Twain rewritten for young readers by Felix Hutton. इस क्वेश्चन का मतलब है कि AACR टू आर में किसी एक ऑथर मैरेक ट्वेन के द्वारा ये book adventures of Tom Sawyer लिखा गया। अब इसको रीराइट करके यंग रीडर्स बाय फेलिक्स सुटन लिखा के द्वारा लिखा गया है, री रिटर्न किया गया है। तो जो हमारा कैटलॉग कार्ड बनेगा वो किस ऑथर के नेम से बनेगा? तो जो कैटलॉग कार्ड जो हमारा बनेगा प्रेजेंट में जिसके द्वारा ये बुक लिखी गई है उस ऑथर के द्वारा कार्ड बनेगा मेन एंट्री में टाइटल उनके नाम से। और तो यहाँ पे जो फेलिक्स सुटन है उनके नाम से बनेगा। तो हम लोगों ने पढ़ा है कि जो सरनेम होता है वो आगे आता है और फर्स्ट नेम जो होता है वो पीछे जाता है। तो इसका जो आंसर होगा ये सुटन फेलिक्स होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है identify the publication years of different editions of AACR. हमने AACR का डिफरेंट एडिशंस पढ़ा है, कब कब वो पब्लिश हुआ है। तो इसका जो आंसर होगा फर्स्ट 1967, 1978 एंड 1988। नेक्स्ट क्वेश्चन है according to AACR two the book illustration in physical description is preceded by comma, semicolon, full stop या कोलोन। तो बुक इलस्ट्रेशन जो हमारा फिजिकल डिस्क्रिप्शन में आता है और फिजिकल डिस्क्रिप्शन जो हमारा कोलोन से प्रीसीड किया जाता है, तो इसका आंसर होगा कोलोन। नेक्स्ट क्वेश्चन है entry that goes into a catalogue for parts और chapters of a document is referred as main entry, analytical entry, book index entry या क्लास इंडेक्स एंट्री। तो इसका जो आंसर होगा वो है एनालिटिकल एंट्री। इस क्वेश्चन में देखिए, इस क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि जब किस जब बुक में मेन टाइटल या मेन सब्जेक्ट के अलावा कोई और स्पेसिफिक सब्जेक्ट हो तो उसका भी अलग से क्लास नंबर दिया जाता है और उस एंट्री को मेन एंट्री के अलावा एनालिटिक एनालिटिकल एंट्री बोलते हैं। इसीलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, एनालिटिकल एंट्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि in cataloguing the square brackets are used. Square bracket हम किस लिए यूज करते हैं? To enclose information taken from outside. Next question है which law of following law of the following lead to application of scientific method in cataloguing, law of symmetry, law of parsimony, law of interpretation या लॉ ऑफ इम्पार्शियलिटी। तो जो साइंटिफिक मेथड इन कैटलॉगिंग के लिए जो रूल होता है वो कौन सा है? तो law of impartiality. Next question है analytical entry is prepared for more than four authors, full document, alternative title या पार्ट ऑफ ए डॉक्यूमेंट। तो एनालिटिकल एंट्री जो होता है पार्ट ऑफ ए डॉक्यूमेंट होता है। In catalogue card the heading section या leading section start from first indentation, fourth indentation, second indentation या थर्ड इंडेंटेशन। तो कैटलॉग कार्ड में जो हेडिंग सेक्शन होता है वो आपका फर्स्ट इंडेंटेशन से शुरू होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है standard size of the catalogue card use in libraries. तो स्टैंडर्ड साइज ऑफ कैटलॉग क्या है? तो 12.5 into seven point five centimetre. RDA is related to classification, cataloguing, searching या ब्राउजिंग। तो आरडीए आपका किससे रिलेटेड है? कैटलॉगिंग से। नेक्स्ट क्वेश्चन है in AACR two edition statement has to be written in Roman alphabet, figures, words या इंडो अरेबिक। तो एडिशन स्टेटमेंट को आपको किससे लिखना है? तो इंडो अरेबिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है unit card principle is associated with card catalogue, shelf cards, book card या ऑल ऑफ द अबव। तो यूनिट कार्ड जो है आपका कार्ड कैटलॉग से संबंधित है।
Which cataloguing code first use in I S B D, C C C, A C R two, A L A या ऑल ऑफ दिए। तो I S B D में के लिए कौन सा कैटलॉगिंग कोड स्टार्ट होता है सबसे पहले? तो A A C R two. Next question है the primary distinction between R D and A A C R is structural, relational, non structural और कॉम्बिनेशनल। तो आर डी और ए ए सी आर में किस चीज़ का डिफ्रेक्शन डिफरेंस है? तो स्ट्रक्चरल का। नेक्स्ट क्वेश्चन है the purpose of a C reference in a library catalogue is to direct a user from a standard term to a non standard term, broader term to a narrower term, non standard term to standard term या term to its related term. तो सी रेफरेंस का क्या काम है लाइब्रेरी कैटलॉग में? तो non standard term to standard term. Next question है the G M D in a catalogue entry according to A C R two revised edition is given after the title proper, after the statement of responsibility, before the title या before the statement of responsibility. तो जीएमडी जो होता है, जनरल मटेरियल डिस्क्रिप्शन जो होता है आपका AACR में कैटलॉग कार्ड में टाइटल से टाइटल प्रॉपर के टाइटल के बाद आता है। मतलब पहले हम लोग टाइटल लिखेंगे, उसके बाद हम लोग जनरल मटेरियल डिस्क्रिप्शन देते हैं जीएमडी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको पंक्चुएशन मार्क के हिसाब से मैच द फॉलोइंग करना है। ये ए सी आर टू, ये connecting symbol, the size of document colon statement of responsibility plus between place and the name of publisher semicolon accompanying material diagonal slash. तो इसका आंसर होगा स्टेटमेंट ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी का हम लोग को डायगोनल स्लैश पता है, टू का डी होगा। साइज ऑफ डॉक्यूमेंट आपका होगा semicolon, between place and the name of publishers कौन से साइन का यूज होता है? तो कोलोन और एकम्पानिंग मटेरियल का कौन सा प्लस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन हो चुका है। फिर हाँ, identify the sequence of the title and statement of responsibility area from the following title proper, parallel title, GMD, statement of responsibility. आपको सीक्वेंस में अरेंज करना है कि आप कैटलॉग कार्ड में कैसे सेट करते हैं। तो इसका जो आंसर होगा सबसे पहले टाइटल प्रॉपर, उसके बाद जीएमडी, उसके बाद पैरेलल टाइटल, उसके बाद statement of responsibility. Next question है the other title information in a statement of responsibility area in A C R two is preceded by semicolon, hyphen, dash या कोलोन। तो अदर टाइटल इंफॉर्मेशन जो है स्टेटमेंट ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी में किससे प्रीसीड किया जाता है? तो सेमी कॉलन में। फिर ये क्वेश्चन हो चुका है। तो ये था हमारा आज का ए सी आर टू का फुल वीडियो, जिसमें हमने पहले इसका डिटेल वाइज डिस्कशन किया, उसके बाद इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को देखा। तो फ्रेंड्स इसके प्रॉपर नोट्स बनाइएगा, इस तरीके का आपको डिटेल में आई थिंक नहीं मिलेगा, तो इसको अच्छे से नोट्स प्रॉपर बना के इसको याद कीजिएगा, क्योंकि काफ़ी सारे एग्ज़ाम्स आने वाले हैं और आप लोग का सिलेक्शन होना चाहिए। तो थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक हंसते रहिएगा, पढ़ते रहिएगा और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा एफर्ट लगता है। Thank you.